तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि बी बीम का बीबीएस कैसे निकालते हैं। साथ ही साथ top bottom top bar bottom bar का कटिंग लेंथ भी निकालेंगे। तो इस वीडियो में हम लोग पूरे डिटेल्स में जानेंगे कि बीम बीबीएस कैसे निकालते हैं। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए ताकि आपको सारे डाउट का जो है आंसर मिल जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बीम बीबीएस मान लेते हैं कि इसी बीम का हम लोग बीबीएस निकालने वाले हैं। इस बीम का साइज़ है दो सौ पच्चीस एम एम इंटू तीन सौ एम एम, मतलब दो सौ पच्चीस एम एम इसका चौड़ाई है और तीन सौ एम एम जो है इसका हाइट है। इसमें इंक्लूडिंग स्लैब थिकनेस का भी होगा। तो ये जो है हम लोग का टॉप बार है, टॉप मेन बार, और ये हो गया हम लोग का बॉटम मेन बार। उसके बाद इस एल डी हम लोग लिए हैं, यहाँ से यानी कॉलम के सरफेस से जितना भी अंदर जाता है उसको हम लोग कहेंगे L D, development length. Development length लिए है फिफ्टी डी। तो इसी को कंसिडर करते हुए हम लोग जो है इसका पूरा बार बीबीएस निकालेंगे, साथ ही साथ कटिंग लेंथ। जैसे कि क्लियर स्पैन है थ्री पॉइंट सेवन मीटर और इफेक्टिव स्पैन है फोर मीटर। यहाँ तक तो क्लियर है। आगे देखते हैं top top main bar cutting length. तो हम लोग इस टॉप मेन बार का कटिंग लेंथ निकाल लेते हैं। तो कितना होगा एल, ये हो गया हम लोग का एल, इसको हम लोग कहेंगे एल प्लस एल डी, ये हो गया डेवलपमेंट लेंथ दोनों तरफ, एल डी इंटू टू मतलब दोनों तरफ। तो three point seven plus two into L D fifty, fifty D लिए है तो डी का जो है डाया ऑफ स्टील, तो डाया ऑफ स्टील है बारह, तो आगे हम लोग का चार हज़ार नौ सौ एम एम। तो मतलब हम लोग का जो है कटिंग लेंथ निकाल के आ गया चार हज़ार नौ सौ एम एम। तो हम लोग का जो है इस बीम का जो है cutting length top main bar का आएगा चार हज़ार नौ सौ एम एम, यानी चार point four point nine metre. यहाँ तक तो आपको क्लियर है। अगर आपको यहाँ डाउट हो सकता है कि यहाँ पे जो है आप दोनों का जो है नाइन्टी डिग्री एंगल का बेंट ऑफ बार जो है माइनस नहीं किए हैं, तो ये जो है आप चाहे तो माइनस कर सकते हैं, लेकिन अक्सर इसको जो है नहीं किया जाता है, लेकिन साइट के अनुसार इसको डिपेंड करता है। अगर आपका साइट में है कह रहा है तो आप इसको माइनस कर सकते हैं टू इंटू टू डी, तो इसको हम इसमें कंसिडर नहीं किए हैं। उसके बाद मिनिमम जो है आपका बीम में चार बार होना चाहिए, बॉटम में दो और टॉप में दो, ये आपको भी ध्यान रखना है। टॉप एक्स्ट्रा बार, तो टॉप एक्स्ट्रा बार हम लोग को कहाँ प्रोवाइड करना है, तो उसका जो है आंसर है एल डैश बाई फोर, मतलब इफेक्टिव लेंथ बाई फोर आपको जो है ऊपर में टॉप एक्स्ट्रा बार प्रोवाइड करना है। जैसे कि एल बाई फोर मतलब वन मीटर, यहाँ से जो है एक मीटर तक आपको टॉप एक्स्ट्रा बार प्रोवाइड करना है। उसके बाद bottom extra bar, bottom extra bar कहाँ पे प्रोवाइड करना है आपका जो है zero one zero point one five into effective length पे आपको प्रोवाइड करना है। मतलब आपका जो है रिन से कॉलम से जो है आपको zero point one five into effective length आपके दूरी पर जो है आपको बॉटम में एक्स्ट्रा बार आपको प्रोवाइड करना है। जैसे zero point one five into effective length हो गया हम लोग का चार मीटर। इफेक्ट इफेक्टिव लेंथ हम लोग उसे कहेंगे centre to centre column. Four metre, four four thousand M M into zero point one five आ गया छः सौ एम एम। मतलब हम लोग जो है बॉटम एक्स्ट्रा बार प्रोवाइड करेंगे कॉलम के सरफेस से 600 सौ एम के दूरी पर, मतलब इस यहाँ ते यहाँ 600 सौ एम है, यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। इधर का कॉलम भी है तो यहाँ से 600 सौ एम दूरी पर है, तो इसे भी हम लोग यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे, इतना दूरी से लेकर इतना दूरी तक, मतलब 600 सौ एम इधर छोड़ देंगे, 600 सौ एम इधर छोड़ देंगे, बीच में जितना भी डिस्टेंस आएगा उसमें हम लोग जो है कवर एक बॉटम एक्स्ट्रा बार प्रोवाइड करेंगे। ये आपको ध्यान रखना है इसी फार्मूला के अनुसार। Bottom main bar cutting length निकाल लेते हैं। तो बॉटम का जो मेन बार का कटिंग लेंथ है दोस्तों, ये भी dia dia of steel same है ऊपर की तरह, तो इसका भी कटिंग लेंथ जो है सेम आएगा टॉप मेन बार की तरह, तो सेम आ गया। उसके बाद टॉप एक्स्ट्रा बार, अब जो हम लोग टॉप में एक्स्ट्रा बार प्रोवाइड करते हैं तो उसका कटिंग लेंथ निकालेंगे। एक्स्ट्रा बार हम लोग इसलिए प्रोवाइड करते हैं ताकि यहाँ पे जो है नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट का जो है रोक सके। जैसे कि देख रहे हैं ये हो गया हम लोग का नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट रोकने के लिए टॉप एक्स्ट्रा बार। इसका कटिंग लेंथ निकाल लेते हैं। कटिंग लेंथ निकालने के लिए एल एल डी जो है यहाँ पे डेवलपमेंट लेंथ, उसके बाद एल डैश बाई थ्री, मतलब हम लोग प्रोवाइड करेंगे एल इसके इसके जो है तीन भाग के एक भाग में, मतलब यहाँ से यहाँ अगर तीन भाग करेंगे तो एक भाग इधर, एक भाग इधर, एक भाग बीच में, तो बीच में एक भाग छोड़ देंगे, यहाँ से जो है एक भाग में हम लोग प्रोवाइड करेंगे टॉप एक्स्ट्रा बार, तो उसी को कहेंगे L L dash by three, मतलब इफेक्टिव लेंथ चार मीटर के में से जो तीन भाग कर देंगे और एक भाग में जो हम लोग यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे extra bar bottom top. L by three आ गया माइनस बेंट, बेंट आप यहाँ पे माइनस कर देते हैं तो एल डी हो गया फिफ्टी डी जहाँ पहले ही ले चुके हैं, और टोटल इफेक्टिव लेंथ है फोर मीटर, चार हज़ार M M by three minus one fifty जो है सेंटर से हम लोग लेंगे, जहाँ देख रहे हैं यहाँ पे हो गया तीन सौ एम एम का कॉलम। तो हम लोग जहाँ निकालना है हम लोग को यहाँ से सरफेस से, लेकिन हम लोग इफेक्टिव लेंथ तो यहाँ से आता है बीच से, तो यहाँ से हम लोग डेढ़ सौ में बाद जो डिडक्शन कर देंगे तो हम लोग का जो है आंसर यहाँ से आ जाएगा। यहाँ से इसको डेढ़ सौ में बाद के जो हम लोग घटा देते हैं तो यहाँ से हम लोग का आंसर इधर से बाहर आ जाएगा। तो उसी तरीके से किए हम लोग, इसको माइनस कर दिया हंड्रेड माइनस टू डी, तो नाइन्टी डिग्री का बेंड हो रहा है तो टू डी इसको माइनस कर देंगे। छः सौ एम एम हो गया एल डी प्लस इसको कैलकुलेशन करने के बाद हो गया ग्यारह सौ तिरासी M M minus two into twelve dia dia of steel हो गया ट्वेल्व एम एम का, तो आ गया सत्रह सौ उनसठ पॉइंट थ्री एम एम। यानी हम लोग को टॉप एक्स्ट्रा बार जो है सत्रह सौ उनसठ पॉइंट थ्री एम एम का कटिंग लेंथ निकालना होगा। ये हो गया हम लोग का cutting length of top extra bar. अब लोग निकाल लेते हैं अब bottom extra bar cutting length. तो उसके लिए क्या करेंगे, जो कि पहले ही हम बता चुके हैं कि यहाँ, यहाँ से जीरो पॉइंट वन फाइव जो इस छः सौ एम एम इधर से सरफेस से, इस कॉलम के सरफेस से छः सौ एम एम हम लोग छोड़ देंगे, इस कॉलम से सर छः सौ एम एम छोड़ देंगे और जो भी बीच में डिस्टेंस होगा उसी में हम लोग करेंगे प्रोवाइड। तो उसी की तरह टोटल हम लोग का इफेक्टिव लेंथ है चार हज़ार एम एम, उसमें से चार मीटर, तो उसमें से जो हम लोग zero point one five into four thousand effective length into two, मतलब दोनों तरफ छोड़ेंगे तो दो कर दिए तो आगे हम लोग का आंसर इतना और आ जाता है हम लोग का टोटल आंसर पच्चीस सौ एम एम। तो हम लोग का जो है बॉटम एक्स्ट्रा बार जो है कटिंग लेंथ पच्चीस सौ एम एम का होगा। तो अब क्वांटिटी ऑफ स्टील हम लोग main bar cutting length, top bottom bar, extra bar सब का जो है कटिंग लेंथ निकाल लिया है। अब इसको जो है हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे यूनिट वेट ऑफ स्टील से, तो इसका आंसर हो जाएगा हम लोग का, जैसे कि टॉप, टॉप में हम दो मेन बार लिया है, उसका लेंथ हो गया कटिंग लेंथ 4.9 मीटर जैसे कि निकाले हैं। बॉटम में दो बार, उसका भी कटिंग लेंथ 4.9 मीटर। उसके बाद टॉप एक्स्ट्रा दो बार 1.76 मीटर कटिंग लेंथ आया है। उसका बॉटम में दो बार 2.5 जो है हम लोग का मीटर कटिंग लेंथ आया है। इसको सारे को प्लस जो है मल्टीप्लाई कर दिया और प्लस कर दिया। उसके बाद यूनिट वेट ऑफ स्टील बारह एम एम का हो गया, डाया स्टील का हो गया जीरो पॉइंट एट एट, इसको मल्टीप्लाई कर दिया, आगे हम लोग का तेईस पॉइंट सत्तावन के जी, यानी हम लोगों का बीम में जो है इसी बीम में twenty three point five seven K G जो है मेन बार के तौर पे यूज होगा। उसके बाद स्टीरअप निकाल लेते हैं। तो नंबर ऑफ स्टीरअप निकालने के लिए length upon spacing plus one कर दिए, लेंथ हो गया तीन हज़ार सात सौ एम एम, वन फिफ्टी हो गया स्पेसिंग, जैसे कि यहाँ डाया ऑफ मेन बार बारह एम एम का, स्टीरअप डायमीटर हो गया आठ एम एम का और इस सेंटर और स्पेसिंग जो हो गया one fifty centre to centre. तो उसी तरह जो है स्पेसिंग दे दिया प्लस वन, तो आगे हम लोग का twenty six number of stirrup, मतलब हम लोग को इसी बीम में जो है छब्बीस स्टीरअप लगने वाला है। स्टीरअप का कटिंग लेंथ निकाल लेते हैं, जैसे कि ये हो गया स्टीरअप का क्रॉस सेक्शन एरिया दो सौ पच्चीस एम एम चौड़ाई और तीन सौ एम एम हाइट। तो ये एक साइड मान लिए, इसको बी मान लिए, तो ये का हम लोग पहले निकाल लेते हैं। दो सौ पच्चीस एम एम टोटल जो है इसका लेंथ, पच्चीस एम एम जो है हम लोग इसका स्पेसिंग रखेंगे, क्लियर स्पेस क्लियर कवर रखेंगे हम लोग। तो क्लियर कवर पच्चीस एम एम इधर का, पच्चीस एम एम इधर का माइनस कर देंगे और सेंटर टू सेंटर जो है डिस्टेंस लेना है तो चार एम एम आठ एम एम का बार है तो सेंटर में चार एम एम इधर का, चार एम एम उधर का माइनस कर दिया, तो आगे हम लोग का one sixty seven M M ये का हम लोग का कटिंग लेंथ, ये का जो हम लोग का लेंथ आ गया। उसके बाद बी तीन सौ एम एम हाइट है तो माइनस जो है स्पेसिंग रखेंगे, क्लियर कवर रखेंगे twenty five M M, twenty five दोनों दोनों तरफ और सेंटर टू सेंटर जो है डिस्टेंस लेंगे चार एम एम करके माइनस कर देंगे तो दोनों का सेंटर से सेंटर का डिस्टेंस आ जाएगा। उसके बाद आ गया दो सौ बयालीस एम एम, हम लोग का डिस्टेंस आ गया। अब कटिंग लेंथ निकाल लेते हैं। टू जो है कटिंग लेंथ का फार्मूला है जो है आपका स्टील आपका two into A plus B plus hook length. तो टू हो गया, ये हो गया हम लोग वन सिक्सटी सेवन, बी हो गया हम लोग का two forty seven, two forty two plus hook length आ गया दो, दोनों हुक लेंथ है और हुक लेंथ लिए हम लोग ten twelve D, one thirty five degree का जो है इसका बेंट है तो ट्वेल्व डी लिया है, तो दो है twelve into eight D, D dia of steel जो है हम लोग का एट एम का है, तो eight into twelve into eight आ गया इंटू टू, आ गया हम लोग का total cutting length one zero one M M, यानी one point zero one metre हम लोग का कटिंग लेंथ आ गया स्टील आपका। तो इसको कैलकुलेट करते हैं total steel of quantity of steel, total छब्बीस हम लोग का स्टील ऑफ है, उसको वन पॉइंट जीरो वन जो है मीटर का कटिंग लेंथ आया। उसके बाद इसका जो है यूनिट वेट हो गया zero point three nine, multiply कर दिए, आगे हम लोग का ten point two eight two four K G, यानी हम लोग को स्टील अप में जो है दस पॉइंट चौबीस के जी स्टील लगने वाला। टोटल कैलकुलेट करते हैं कि स्टील टोटल जो है बीम में कितना लगा, तो total main bar plus steel bar को यूज करने के बाद thirty three point eight one K G, यानी हम लोग को तैंतीस पॉइंट इक्यासी के जी हम लोग को जो है स्टील बार यूज होने वाला है इस बीम में। इस तरीके से आप जो है अपना कटिंग लेंथ निकाल सकते हैं किसी भी बीम का। उसके साथ ही जो है कटिंग लेंथ निकालने के बाद आप उसका स्टील कैलकुलेशन कर सकते हैं इसी तरीके से। तो मुझे उम्मीद है कि वीडियो में जितना भी सारे बताए गए आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कहीं आपको डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर आप पहली बार आए इस चैनल तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलते रहे।